Hello guys, welcome to back my YouTube channel. तो चलिए गाइस, आज हम इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं कि घर में ही आप बिना प्लम्बर की मदद से Health Faucet को कैसे Repair कर सकते हैं, कैसे इसे ठीक कर सकते हैं। आज इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं और जान लेते हैं कि किस तरह इसे घर में ही बिना प्लम्बर की मदद से Repair किया जा सकता है। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और इस ट्रिक को सीखना चाहते हैं और इसे ठीक करना चाहते हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल का आइकन को प्रेस कर देना है ताकि हम इस तरह की नई नई अपडेट्स आप तक पहुंचा सके। लाइक एंड कमेंट्स करके बताना ना भूले कि वीडियो कैसा लगा। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। जैसे आप देख रहे हैं कि ये जो Health Faucet है इसे हैंडगन भी कहा जाता है, हैंड शावर भी कहा जाता है, आ, सभी जगह अलग अलग नाम से इसे जाना जाता है। तो हम बता दें आपको कि अगर आपने भी अपने घर में इस तरह के हैंड शावर को लगा के रखा हुआ है, हैंडगन को लगा के रखा हुआ है, Health Faucet को लगा के रखा हुआ है, तो आप इसे घर में ही किस तरह Repair कर सकते हैं। जैसे कि प्रॉब्लम इसमें यह आ रही थी कि बहुत कम पानी आ रहा था इसमें और पानी लीकेज हो रहा था, तो आप इसे किस तरह से टिप टिप करके पानी बूंद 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 गिरता जा रहा था, तो आप इसे किस तरह Repair कर सकते हैं हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं। तो चलिए सबसे पहले आपको इस हैंडगन को इस जॉइंट से इसे खोल लेना है। इस तरह से देख सकते हैं कि ये जो पॉइंट्स है ये क्लियर है बिल्कुल, यहाँ से किसी प्रकार की प्रॉब्लम नहीं है, इसमें किसी प्रकार का कचरा नहीं है। तो आपको इसमें भी इसे साफ करके देख लेना है, इसके अंदर किसी भी नुकीली चीज़ को डाल के देख लेना है ताकि कुछ भी फंसा हो या कुछ भी कुछ हो तो ये क्लियर हो जाए। और ये जो बारीक बारीक पॉइंट्स दिख रहे हैं इसमें आप सुई से बारीक किसी भी छेद से इन होल्स को खोल सकते हैं। आप इसे रिवर्स घुमाते हुए खोल लीजिएगा इस तरह से। देख पा रहे हैं कि ये बिल्कुल क्लियर दिखाई दे रहा है इससे, इन होल्स से इसमें किसी प्रकार का कचरा फंसा हुआ नहीं है। ये देख पा रहे हैं ये जो चमकीली चमकीली टाइप की दिखाई दे रही है आपको, ये पानी की वजह से इसके ऊपर में चिपकी हुई है। तो इसे हम साफ कर लेंगे। इसे आपको बाहर निकाल लेना है ये प्लास्टिक की कवर को। यहाँ पे एक लगा हुआ जो कवर रबर रहता है वो रबर इसमें दिखाई नहीं दे रहा है, शायद वो रबर अंदर हो। तो आपको किसी भी एक नुकीली चीज़ से इसे बाहर की ओर निकाल लेना है। आप इस स्क्रू ड्राइवर की मदद से इसे निकाल सकते हैं। देख सकते हैं आप कि इसमें ये खुल के इसमें चिपक चुका है। तो आपको इसे इस तरह से निकाल लेना है। ये रबर का वाइसर जो लगा हुआ रहता है ये इसमें लगा हुआ रहना बहुत ज़रूरी है। जब तक इसमें लगा हुआ नहीं रहेगा, इसमें टच नहीं रहेगा तो ये इस तरह से इसे लगाया जाता है। तो इसे अच्छी तरह से आप अंदर से भी साफ़ कर लीजिएगा एंड इसे इस तरह से इस हैंडल को दबाते हुए ये जो गन दिखाई दे रही है आपको, इस गन से पानी बाहर की ओर आता है। देख पा रहे हैं? इस गन को पीछे से प्रेस करने के वजह से ये सामने से हिलता जाता है, इससे कि पानी बाहर आता है। और इस स्प्रिंग को साफ़ कर लेना है, जो यहाँ पे स्क्रीन स्प्रिंग लगा हुआ रहता है, इस स्प्रिंग को अच्छी तरह से साफ़ कर लेना है आपको। इसे ये खोलना नहीं है, इसे आपको इसे अपने हाथों से ही साफ़ कर लेना है। एंड इस रिंग का भी ध्यान रखना है, जो ये रबर की रिंग लगी हुई रहती है ऊपर में, देख पा रहे हैं, ये जो ऊपर में रबर की रिंग लगी हुई है, इस रबर की रिंग को भी देखना है ताकि ये ख़राब ना हो। इस तरह से हमने आपको बता दिया कि किस तरह से आप इसे ठीक कर सकते हैं, किसी प्रकार का कचरा अंदर फंसा हो तो हमने इसमें जो प्रॉब्लम आ रही थी इस वाइसर के कारण आ रही थी, वाइसर अच्छी तरह से इसमें लगा हुआ नहीं था, इसलिए ये काफ़ी दिनों से चलने के कारण ये निकल रहा था वाइसर। तो आप अगर ये वाइसर ख़राब हो तो आप इस वाइसर को किसी भी हार्डवेयर शॉप से जाके लेके आ सकते हैं। हेल्थ फैक्ट का ये वाइसर आपको दो से तीन रुपये मार्केट में अवेलेबल हो जाता है। एंड इसे इसी तरह से अच्छे से लगा देना है। देख पा रहे हैं आप कि इस तरह से हमने इसे इसमें फिट कर दिया है। इसमें बराबर इसे देखना है कि ये लगा है या नहीं लगा है। तो इस तरह से हमने इसे बराबर लगा दिया है। और इस कवर को साफ करते हुए आपको इसे इस तरह से टाइट कर देना है। आपको एक चीज़ ज़रूर ध्यान रखना है कि जब भी आप इस तरह की थ्रेड वाले आइटम्स को लगाते हो तो टेफलॉन टेप को ज़रूर लगाना है इस पर और उसके बाद ही इसमें जोड़ना है, ताकि भविष्य में कभी आपको लीकेज की प्रॉब्लम ना हो। तो इस तरह से आप इसे घर में ही हेल्थ फैक्ट को Repair कर सकते हैं बिना प्लम्बर की मदद से। हमने बिल्कुल आसान सी ट्रिक से इसे Repair करने की ट्रिक बता दिया है। तो गाइस, इस तरह से हमने आपको इस वीडियो में हेल्थ फैक्ट को Repair करने की घर में ही बिना प्लम्बर की मदद से ये ट्रिक बता दी है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक एंड सब्सक्राइब करें एंड वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मिलते हैं गाइस नेक्स्ट वीडियो में। आप इसी तरह की hardware, plumbing related and furniture related videos हमारे चैनल पे जाके देख सकते हैं एंड उनकी सारी इन्फॉर्मेशन को ले सकते हैं। Thank you for watching my video. मिलते हैं गाइस नेक्स्ट वीडियो में।